मस्कार दोस्तों स्वागत है फिर आपका नए धामा केदर ब्लॉग वीडियो के साथ तो दोस्तों आज मैं आगे हूँ आईसे जगह में जहां पर मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि किस तरह चटानों के बीच खेती की जाती है और खेती केने के बाद भी उपज जिना के प पूरा खा जाते हैं इधर जंगल का इलाखह है जिसके कारण से और यहां के किसान बहुत ही नाखुस है तो यहां के खेती yeah लेकिन उपज नहीं हो पाता है जिसके कारण किसान बहुत ही रहते हैं इसे तरह चटानों के बीच खेती करके थोड़ा भूँत खाते पीते हैं मैं आप लोगों को बताये था कि मैं दिखाँगा चटानों के बीच खेती कैसे होती है तो यहीरा कुछ ना जा रहा देखिये चटानों के बीच की सतरा किसे के से खेती की जाती है तो बस इतना ही आज के लिए उमिद है आज के वीडियो आप नोंको अच्छा लगा यदि कि ये चैनल में नहीं है, सब्सक्राइब कर लीजिए, तो बस इतना ही, मिलते हैं किसे और नहीं, धमाकेदार व्लॉग वीडियो के साथ, तब तक लिए आप जहां भी रहो, मचाती रहो